इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 23 अक्तूबर 2021 विश्वास की घोषना मैं घोषना करता हूं कि मैं विशेश असाधारण और अलोकिक हूं मैं घोषना करता हूं मैं लोगों का निर्मान करता हूं मैं दूसरों को उनके जीवन में सर्वस्रेष्ट प्रदस्षन और उनके सपनों को पूरा करने में मदद करने के लिए पुर्चाहिद करने के आफसरों की तलाश करता हूं मैं विश्वास और विजेता के सब्द बोलता हूँ, उनकी पुष्टी करता हूँ, उनका अनुमोधन करता हूँ, उन्हें बताता हूँ कि वे मुल्यवान हैं, मैं उनकी महानता के बीच का आवहान करता हूँ, उन्हें उचा उठने में और वहसत बनने में मदद करता हूँ, जिसे ईश्वन ने उन्हें बनने के लिए बनाया था मैं मसी में सू सज्जित हूँ कि पुराने कच्रे को नया बनाने के लिए कई पीडियों की निव को मजबूत करने के लिए मैं दरार का पाटने वाला पथो का सुधारक हूँ जहां सभी मसी के ज्यान में व्यास करते हैं यह मेरी घोषना है दिव्य स्वास्त की स्विकारोगती परमेश्वर की महिमा मेरे स्वास्त वित्त परिवार व्यवसाय और सेवाकारी में स्पष्ट है मुझ में मसी मेरे उत्तम स्वास्त सम्रदी और सफलता की ग्यारंटी है यह स्वास्त मेरे वर्तमान समय की वास्त विकता है और मेरा शरीर केवल यह यह के वचन का जवाब देता है हालिलूया मैं जैसा कहूँगा मुझे एशु के नाम पर वही मिलेगा मैं मजबूत हूँ, मैं स्वस्त हूँ, मैं धन्य हूँ, मैं सक्तिशाली हूँ, मैं अभिशिक्त हूँ, मैं स्वतंत्र हूँ, मैं ईश्वर को प्रिय हूँ मैं इश्वर और मानोजाती का कृपा पातर हूँ मैं वही बोलता हूँ जो मैं देखना चाहता हूँ नाती जो मैं देखता हूँ मैं एक अनमोल बीज हूँ मुझे अपने इश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया है मेरे प्रभु के दर्बार में मैं ताड के पेड की तरह पनपता हूँ मैं हर मौसम में प्रचुर मात्रा में फलुत्पन करता हूँ मैं पौधों के रस से भरा हुआ हूँ और बुड़ापे में भी प्रभु में हरा हूँ मैं ताजा और सम्रद हूँगा मेरा पत्ता कभी नहीं मुर्जाता और जो कुछ भी मैं एशु के नाम पर करता हूँ संपन हो जाता हूँ एशु के नाम में चीजे हमेशा मेरे लिए काम कर रही है मैं मसी येशु में हर आध्यात्मिक आश्रवा स्विकार करता हूँ येशु के नाम पर मैं अपने शरीर से बात करता हूँ मैं आत्मा हूँ मेरी आत्मा और मेरा अंतरमन एक भौतिक शरीर में रहते हैं मेरी आत्मा मेरे अंतरमन को आग्या देती है मेरा अंतरमन सुनता है पढ़ता है और मेरे शरीर को निर्देश देता और मेरा शरीर पालन करता है इस्वर का अविनाशी जीवन मेरे जीवन में स्पष्ट और व्यक्त है मैं अपने शरीर के हर विबरन के लिए जीवन बोलता हूँ मैं अपने मनोभाव से बात करता हूँ, मसी के मनोभाव की तरह परिपूर्ण हो जा, और मैं तुम्हें ईश्वर के सब्द द्वारा संरेखित करने के आग्या देता हूँ, मैं अपने कांडरा अर्था सनायू और नसो के लिए जीवन बोलता हूँ, मैं अपनी मान स्पेश्य और स्नायू बंधन को ताकत बोलता हूँ, मैं अपने दिल से बड़ी जीवन सक्ति के बात कहता हूँ, मैं सामान ने वेंटिलेशन, हर्थात, वायू संचार और छड़काव अनुपात बना रखने के लिए अपने फेफ़णों और उतको से बात करता हूँ, मैं अपनी किड प्रेखित मजबूत और द्रड़ है, मेरी उंगलियां पुत्कृष्ट रूप से कारी करती है, मेरी आखे स्पष्ट रूप से और पूरी तरह से देती है, और मेरे कान इस्टतम काम करते है, मेरी तचा एक नए जन्मे बच्चे की सुन्दरता के समान चिकनी और स्वस्त है मेरी तचा एक नए जन्मे बच्चे और इस्वर की सुन्दरता के समान चिकनी और स्वस्त है, मेरे बाल कोश कड़े हो गए है, मैं अपने बालों को अपने जगह में रहने की आग्या देता हूँ और जहां विकास की आवशक्ता होती है, मैं अपने कोश में वर्धी जारी क करता हूँ, मेरे दात, मसुडे, जवा, बंद और तंत्री का और रक्त की आपूर्ती सभी स्वस्त, मजबूत और परिपूर्ण है, मेरे सभी हार्मोन और नियूरो केमिकल ट्रांस्मेटर एक दूसरे के साथ पूर्ण सामंजस में हैं, और अपने कारियों को सामान को पचाने, अवसोशित करने और आत्म साथ करने में सक्षन है, और चया पचय अप्सिष्ट उत्पाज नेमित रूप से उत्सर्जित होते हैं, मेरे प्रजन प्रणाली, परियाप्त, मात्रा और गतिशिल्ता, सुक्राणों का उत्पादन और जमा कर रही है, मेरे प्रजन प्रणी का हर एक अंग, हर एक कोशिका ठीक उसी तरह कार्य करता है, जिस तरह ईशुर्ण ने इसे कार्य करने के लिए रुपांकित किया है, येशु के नाम पर मैं अपने शरीर में किसी भी तरह की खराबी और कुरुटता कुरुटता हूं, मेरा पूरा मानो शरी रचना विज्ञान और शरीर क्रिया विज्ञान मसी एशो में परिपूर्ण है हालेलुया आमिन मैं जानता हूं मैं जानता हूं पिता ईश्वर मुझे प्यार करता है मैं जानता हूं मैं जानता हूं पुत्र ईश्वर मुझे प्यार करता है मैं जानता हूं मैं जानता हूं पवित्र आत्मा युसर मुझे प्यार करता है सालोम